हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस video में हम पढ़ने वाले हैं Indian Coast Guard Navik GD के सभी बच्चों के लिए Physics के कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। बच्चे, यह एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का पार्ट थ्री है और आज का हमारा टॉपिक होगा Unit and Dimension। आपके यह Unit and Dimensions का लास्ट video है। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर आपके जो रेस्ट एंड मोशन है उसे हम स्टार्ट करेंगे, यानी काइनेमेटिक्स को हम स्टार्ट करेंगे। तो बच्चे, आपको बता दें कि यह Physics के एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आपके Stage-1 के Section-2 में पूछे जाते हैं। और आपके लिए हम बच्चों, आप सभी को हम thank you, धन्यवाद कहना चाहेंगे कि बहुत सारे बच्चों ने अभी तक हमें सपोर्ट किया है, हमारे, हमें भी समझे उन्होंने, हमारे video बनाए गए लेक्चर उन्हें पसंद आ रहे हैं तो उन्होंने रियल में हमें सपोर्ट किया है। हमें, हमारे बहुत सारे video पे उन्होंने like किया है, कमेंट किया है। कमेंट तो नहीं किया है बच्चे ने, लेकिन हाँ like ज़रूर किया है बच्चे ने, और साथ ही साथ हमें Subscribe भी किया है, क्योंकि Subscribe बढ़ता है, like जैसे ही बढ़ता था Subscribe भी यहाँ पे बढ़ जाता था। तो हमें यह देखकर खुशी मिला कि कुछ बच्चे ने अभी तक किया है सपोर्ट। लगभग कुछ सारे बच्चे हमें जुड़ चुके हैं हमसे, हमें सपोर्ट कर रहे हैं। तो जो भी बच्चे आप अभी तक नहीं देखे हैं प्लीज़ video को देखें और यहाँ से आप सीखें, और आपको अच्छा लगे तो like करें और चैनल को जरूर Subscribe करें। आपके सब्सक्रिप्शन से, like करने से, कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलता है बच्चे, हम आपके लिए और भी अच्छे से काम कर पाते हैं। हम आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं, हम अपने काम को भी थोड़ी देर के लिए साइड में रख के हम आपके लिए अपने आपको का, आपके काम को कर रहे हैं ताकि आपको ये क्या हो, हेल्प कर सके। तो बच्चे प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करें ताकि हम आपके लिए और अच्छे से अच्छे काम कर सकें, अच्छे से अच्छे कंटेंट ला सकें। तो चलिए बच्चे video की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पे हम पांच क्वेश्चन देंगे बच्चे आपको। दो क्वेश्चन, दो video पिछले वाले जो video दिए हैं आप अगर उसे देखे होंगे तो कुछ ना कुछ आपको Unit and Dimensions का फंडा समझ में आया होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा रहे हैं बहुत सारे कंसेप्ट को लेते हुए। तो पहला क्वेश्चन है आपका, हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया गया है ताकि किसी बच्चे को प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको what is the dimensional formula of magnetic field. आपको dimensional formula of magnetic field के बताने हैं, यानी मैग्नेटिक फील्ड के क्या डायमेंशन होंगे उसे आपको बताने हैं, यानी चुंबकीय क्षेत्र के आयामी सूत्र क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बता दें कि आप कैसे जानेंगे चुंबकीय क्षेत्र, यानी आपको मैग्नेटिक फील्ड का सबसे पहले तो फार्मूला पता होना चाहिए, तभी तो आप निकाल पाइएगा कि हाँ इसका डायमेंशन क्या होगा। तो देखिए आपको एक, आप एक रिलेशन पढ़े होंगे, एफ इक्वल टू क्या होता है, Q V B into sine theta. F equal to होता है Q V B sine theta. ये होता है कोई चार्ज होता है, कोई क्यू चार्ज वी वेलोसिटी से फेंका जाए किसी भी क्या बी मैग्नेटिक फील्ड में, यानी बी मैग्नेटिक फील्ड में, तो उसका फोर्स लगने वाला जो होता है वो फोर्स, वो फोर्स होता है Q V B sine theta. तो ये फार्मूला आपको वहाँ से आता है। देखिए ये फार्मूला हम यहाँ पे क्यों बता रहे हैं, हम इसके लिए बता रहे हैं कि आपको किसी भी फार्मूला से, देखिए आपको अगर मैग्नेटिक फील्ड पता हो कि मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, तो आप मैग्नेटिक फील्ड किसी भी फार्मूला में, एनी फार्मूला, ठीक है, एनी फार्मूला, किसी फार्मूला में आप क्या कीजिए, देखिए कि हाँ कोई ऐसा फार्मूला है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड आपको आ रहा है, तो हाँ चलिए ये एक फार्मूला है इसमें मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है, तो बस हम यहीं से निकाल लेंगे अपना डायमेंशन। कोई टेंशन नहीं लेना है आपको, कोई इसमें हड़बड़ाना नहीं है बच्चे। देखिए हम क्या करेंगे अब, यहाँ पे साइन थीटा का कोई यूनिट नहीं होता है, साइन थीटा को हटा दिए तो हमें किसका निकालना है, बी का यूनिट। तो बी इक्वल टू क्या हो गया बच्चे, F upon Q into V, F upon Q into V. Q क्या है बच्चे, आपका चार्ज है, और वी क्या है आपका वेलोसिटी है, ठीक है। तो चलिए फोर्स का यूनिट क्या होता है, फोर्स का जो डायमेंशन क्या होता है, M L T minus two, ये आपको पता होगा, ये बहुत सारे बच्चे याद करके रखते हैं और हमने पिछले वाले वीडियो में बताया भी है। और Q इक्वल टू होता है बच्चे I into T, Q equal to होता है बच्चे I into T होता है, Q equal to I into T. तो हम क्या करेंगे, हम्म, इस आई को जगह पे, इस आई की जगह पे हम करंट को ए से लिखते हैं और टाइम को टी से लिखते हैं। तो Q के जगह पे हमने ए और टी लिख दिया, ठीक है। और वी क्या है, वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी का होता है मीटर पर सेकेंड, तो मीटर का एल और सेकेंड का क्या होता है टी पे पावर माइनस वन, क्योंकि पर सेकेंड है, ठीक है बच्चे। तो अब क्या हमें मिला यहाँ पे, ये क्या क्या कुछ कट रहा है क्या, ये टी से एक टी माइनस वन कट रहा है, ठीक है। तो ये हमें हो गया एम, ये हो गया एल, और ये क्या हो गया ए पे पावर माइनस वन और टी पे पावर ऊपर एक माइनस वन है और नीचे एक है, यानी माइनस टू। कौन सा ऑप्शन है बच्चे, एम टी पे पावर माइनस वन और क्या है एल और क्या है बच्चे ए पे पावर माइनस वन, यानी ऑप्शन नंबर क्या है बच्चे, ऑप्शन नंबर देखिए, हाँ देखिए एल से तो एल कट ही जाएगा, तो ये एल भी हमारा क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो क्या ऑप्शन बच गया, एम ए पे पावर माइनस वन, टी पे पावर माइनस टू, यानी ऑप्शन नंबर ए क्या होगा, सही होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चंस को इतने इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको आएंगे और यही दिमाग आपको लगाना है, कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है आपको, ठीक है। अब आपको बताना है बच्चे कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसके यूनिट होते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी इकाई है, किसकी इकाई है बच्चे बताइए। तो आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होते हैं वो एनर्जी की यूनिट होते हैं, जिसे कि हम ई वी से लिखते हैं, और इसका ही नाम होता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या होता है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और one electron volt equal to होता है बच्चे one point six zero two into ten to the power minus nineteen joule. क्या होता है, one electron volt equal to होता है one point six zero two into ten to the power minus nineteen joule, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसका यूनिट होता है, एनर्जी का यूनिट होता है। आप इसके वोल्टेज का यूनिट या फिर पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट नहीं लगा दीजिएगा, ठीक है। गलती जो होती है वो सभी हम बताते चल रहे हैं आपको। नेक्स्ट है आपका, which of the following represents the correct dimension of coefficient of viscosity. निम्नलिखित में से कौन सा चिपचिपापन के, चिपचिपापन के गुणांक की सही आयामी सूत्र को बताता है, ठीक है। तो आपको बताना है dimensional formula of coefficient of viscosity. Coefficient of viscosity से हम ईटा से डिनोट करते हैं बच्चे, क्या होते हैं ईटा, ईटा वो, वो वाला ईटा नहीं जो आपके घर में लगता है, ई दूसरा ईटा है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी का सोचेंगे कि अरे कोई फार्मूला है क्या कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी वाला, तो हाँ है। देखिए कैसे, एक फार्मूला होता है F equal to six pi eta R V, जहाँ आर क्या होता है बच्चे, डिस्टेंस होता है, और आपका वी क्या होता है बच्चे, आपका वी होता है आपका वेलोसिटी। क्या होता है बच्चे, वी आपका होता है वेलोसिटी। तो six pi eta R into V होगा, क्या होगा, six pi eta R into V होगा। तो हम क्या करेंगे, ईटा का वैल्यू निकालेंगे। तो ईटा का वैल्यू होता है एफ अपॉन, ईटा का वैल्यू होगा F upon R into V, F upon R into V होता है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इस, इस वी को और इस एफ को हम एफ का वैल्यू डालेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल एफ का वैल्यू क्या होता है, M L T minus two होता है। इसका डायमेंशन वैल्यू करने का मतलब यहाँ पे डायमेंशन डाल रहे हैं। और आर क्या है, आर का यूनिट एल होगा और वेलोसिटी का यूनिट एल क्या होगा, टी माइनस वन, ठीक है। एक एल से एल के कट जाएगा और एक एल से माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा किसके बराबर आ जाएगा बच्चे, ये आ जाएगा एम, बचा क्या नीचे एल पे पावर माइनस वन और क्या बचा टी पे पावर माइनस वन बच गया, यानी क्या हो गया इसका dimension M L minus one T minus one, यानी ऑप्शन नंबर सी। समझ रहे हैं कैसे बना रहे हैं, कुछ नहीं करना है आपको, देखना है कि जिसे हमें निकालना है वो किसी फार्मूला में आता है क्या। तो देखिए आपका कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी आता है, क्या होता है F equal to six pi eta R V. बहुत तरीका है इसके निकालने के, इसका और भी बहुत सारे फार्मूले हैं, आप वहाँ से भी इसे निकाल सकते हैं। ये एक फार्मूला सिंपल सा फार्मूला है, यहाँ से बड़ी जल्दी से आ जाता है, क्या होता है बड़ा आसानी से आ जाता है, ठीक है। तो इसे आप क्या कीजिए ध्यान में रखिए। नेक्स्ट है आपका light year is unit of, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सभी बच्चों को पता होगा। लाइट ईयर यूनिट है डिस्टेंस का, किसका यूनिट है बच्चे, डिस्टेंस का। क्या है, light year is the unit of distance. Light year क्या होता है, लाइट ईयर होता है, हम लाइट ईयर में देखते हैं, ये क्या है आपका साइंटिफिक मेजरमेंट के लिए यूज किया जाता है, जैसे स्पेस में कोई स्पेस के डिस्टेंस को नापने के लिए, या फिर स्पेस के डिस्टेंस को नहीं, कहने का मतलब स्पेस में कुछ लाइट अगर ट्रैवल कर रहा है तो वो क्या करेगा, उसका एक ईयर में, एक ईयर में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करेगा उसको नापने के लिए। तो इसकी हम डिफिनीशंस को कहते हैं, क्या कह सकते हैं बच्चे कि a beam, a beam of light, यानी एक प्रकाश की किरण, a beam of light travels, travels in one, क्या होता है बच्चे, वन ईयर, यानी एक प्रकाश की किरण एक साल में कितने डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, प्रकाश वर्ष, यानी लाइट ईयर। और ये डिस्टेंस होता है क्या, सॉरी ये यूनिट होता है किसका, डिस्टेंस का, ठीक है बच्चे। चलिए next, which of the following units denote dimension where Q, यानी कहने का मतलब है कि कौन सा इसमें से यूनिट है जो ये डायमेंशन को दर्शाता है, जहाँ पे क्यू रिप्रेजेंट करता है इलेक्ट्रिक चार्ज को, किसको करता है, इलेक्ट्रिक चार्ज को, ठीक है। तो देखिए इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, सब कुछ, सबको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना पड़ेगा, सबको चेक करना पड़ेगा। और हम आपको बता दें कि सब क्या होते हैं, आपस में लगभग एक दूसरे जैसे जुड़े हुए हैं, क्या है, एक दूसरे जैसे जुड़े हुए हैं। जैसे देखिए इसका जो यूनिट है ये हम आपको इतना समय तो सबके चेक करना हम यहाँ पे नहीं लगाएंगे, लेकिन आपको बता दें कि ये यूनिट है हेनरी का। किसका यूनिट है, हेनरी का। क्या होता है, हेनरी का। और हेनरी जो होता है बच्चे वो इलेक्ट्रिकल इंडक्टेंस होता है। क्या होता है, electrical, E L E C T R I C A L, electrical inductance. क्या होता है बच्चे, इलेक्ट्रिकल इंडक्टेंस का यूनिट होता है। किसका, किसका यूनिट होता है, इलेक्ट्रिकल इंडक्टेंस का यूनिट होता है। कौन होता है, हेनरी होता है, ठीक है बच्चे। चलिए तो हेनरी को निकालने का तरीका क्या होता है, देखिए V इक्वल टू होता है बच्चे, एक फार्मूला होता है, V आपने पढ़ा होगा, V कह सकते हैं आप, E भी कह सकते हैं। E क्या है आपका, EMF है, पोटेंशियल डिफरेंस है, वो इक्वल होता है किसके बच्चे, प्रोपोर्शनल होता है D I upon D T के, यानी चेंज इन करंट के, change in current, rate of change in current, यानी करंट के समय के साथ चेंज होना कि क्या होता है, वो प्रोपोर्शनल होता है। और इसी प्रोपोर्शनल को हम हटा के L equal to D I by D T लिखते हैं, ठीक है बच्चे। तो यहाँ से हमें फार्मूला मिलता है क्या, यहाँ से हमें क्या फार्मूला मिलता है बच्चे कि एल इक्वल टू ई यानी voltage E upon L equal to हमें मिलता है बच्चे। यहाँ से क्या करते हैं, इसको मिटा, मिटा देते हैं, क्या करते हैं, इसको मिटा देते हैं। एल इक्वल टू हमें मिलता है वी अपॉन, चाहे ई लिख सकते हैं, वोल्टेज को वी से लिख रहे हैं, upon D I by D T, ठीक है। और आपको बता दें कि वी को हम क्या लिखते हैं, वी क्या है, वोल्टेज है, और वोल्टेज का पोटेंशियल डिफरेंस यानी पोटेंशियल डिफरेंस, या फिर कह सकते हैं आप इसको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो ये किसके बराबर होता है, ये बराबर होता है एनर्जी पर यूनिट चार्ज। आपने इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ा होगा। आप सबसे पहले जब आपको पढ़ाया गया होगा ट्वेल्थ में इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में, इलेक्ट्रोस्टैटिक में, तो सबसे पहले यही लल्लू सा चीज़ बताया गया होगा आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में। तो यही यहाँ से हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ये क्या है, ईपी, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बारे में आपको बता रहे हैं। तो ई, ये वी इक्वल टू होता है ई बाई क्यू। ई क्या है, एनर्जी है, क्यू क्या है, चार्ज है। ई यहाँ पे लिख दिए और क्यू क्या है, चार्ज है। और देखिए आपको करंट इक्वल टू क्या होता है, आई इक्वल टू क्या होता है बच्चे, आई इक्वल टू होता है, देखिए आपको पता होगा, ये सबको पता रहता है क्या, Q equal to I into T होता है, ठीक है। तो I इक्वल टू क्या होगा, Q बाई टी, और हम इसको V अपॉन डी आई को I लिख सकते हैं। देखिए किसी का डिफ्रेंशिएशन कीजिए तो यूनिट उसका थोड़ी चेंज हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, टाइम हो गया। तो आई को हम क्या लिखेंगे, आई को लिखेंगे हम यहाँ से Q बाई टी। तो यहाँ पे आई को क्या लिखेंगे, Q बाई टी, और बाई टी क्या हो जाएगा आपका, ऊपर चला जाएगा, बाई टी क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, और पहले से भी इसके पास टी है, तो ये क्या हो जाएगा, एक सेकेंड, पहले से टी नहीं है, चलिए V का वैल्यू हमने लिख दिया E अपॉन क्यू, V का वैल्यू हमने लिख दिया E अपॉन क्यू, चलिए ठीक है। I का वैल्यू क्या होगा, I का वैल्यू लिखेंगे क्यू बाई टी, तो क्यू यहाँ लिख दिया, टी ऊपर लिख दिया, चलिए सही है एकदम, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको बनाएंगे। एनर्जी का यूनिट क्या होता है, M L square T minus two upon Q का यूनिट क्या होगा, क्यू ए रखना है, देखिए यहाँ क्यू दिया है इंटू क्यू, और टी का यूनिट क्या होगा, टी, कैपिटल टी। तो ये किसके बराबर हो गया, एम एल स्क्वायर, ये क्या हो गया बच्चे, एम एल स्क्वायर। और, और क्या है बच्चे, ए, कुछ गलत ही हो रहा है क्यों, हाँ देखिए क्या गलती हो रहा है, देखिए क्या गलती हो रहा है बच्चे, हम सोच रहे हैं कुछ गलती हो रहा है। देखिए यहाँ पे ई अपॉन क्यू डालना था, ई अपॉन क्यू डालना था, ठीक है, ई अपॉन क्यू, we के जगह पे हमको ई अपॉन क्यू डालना है, और ई तो हमने डाल दिया, और क्यू के जगह पे यहाँ पे डालेंगे, क्यू को यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, नीचे हमने क्यू डाल दिया, और, और क्या करने वाले हैं, इस आई के जगह पे, इस आई के जगह पे क्यू बाई टी डालेंगे। देखिए ये पहले से टी है, और इस क्यू के जगह पे, एक सेकेंड रुक जाइए, और इस देखिए पहले क्या करते हैं ना, सबको मिटा देते हैं, ठीक है, आप कंफ्यूज हो जाइएगा, अभी हम खुद कंफ्यूज हो गए हैं। देखिए कैसे क्या हो रहा है कि v को हमने लिखा E बाई क्यू, v को हमने लिखा E बाई क्यू और I को एक टी ऊपर चला गया और नीचे एक आई रह गया। देखिए ये वाला आई यहाँ रह गया और इस आई को हम लिख सकते हैं क्यू बाई टी, तो ई अपॉन क्यू, और इस आई को लिखे, इस आई को क्यू बाई टी, तो नीचे एक और क्यू हो गया और टी पहले से ऊपर है, ये क्या हो गया टी स्क्वायर हो गया। पहले से टी है वो, इसका टी हो जाएगा तो ऊपर टी स्क्वायर नहीं हो जाएगा। बताइए काहे परेशान हो रहे हैं आप लोग। देखिए तो ई का क्या हो गया M L T minus two, energy का M L square T minus two, और ये क्या है गया टी पे पावर टू, और नीचे क्या है क्यू का स्क्वायर, टी पे पावर टू का टी पे पावर माइनस टू का कट जाएगा, ये हो जाएगा M L square upon Q square, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, देखिए सही मिल रहा है M L square upon Q square, यानी हेनरी क्या है इसका यूनिट सही है। तो बच्चे क्या हो जाता है ना, कभी कभी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। अभी देखिए कैसे कंफ्यूज हो गए, तो आप क्या कीजिएगा स्टेप बाय चलिएगा तो कन्फ्यूजन नहीं होगा आपको। तो ये कुछ आपके पाँच क्वेश्चन थे, आप अपना स्कोर हमें जरूर बताइएगा बच्चे। तो वीडियो को यहीं तक रखते हैं, अगर आपको अच्छा लगा होगा, कुछ भी नॉलेज गेन हुआ होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।